अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब अल्लाह के फ़ज़ल करम से बेटा खैरियत से होंगे। और आज हम दूसरा और आखिरी पार्ट पढ़ने जा रहे हैं जो हमने कल चैप्टर उठाया था, FORMATTING WORKSHEETS IN Microsoft Excel बेटा। और कल हमने दो ग्रुप्स पढ़े थे, एक हमने फॉन्ट ग्रुप पढ़ा था और दूसरा अलाइनमेंट वाला ग्रुप बेटा पढ़ा था। और आज हम आखिरी और लास्ट ग्रुप पढ़ने जा रहे हैं, दैट इज़ नंबर ग्रुप। ये जो नंबर ग्रुप है ये हमें क्या प्रोवाइड कराता है? The number group provides various formats for specifying how you want the value in a cell to be displayed. यानी कि जो आप किसी भी सेल में, एक्सेल सेल, अगर आपको कोई कहेगा पहले सेल क्या होता है, व्हाट इज ए सेल, तो आपको कहना है cell is a intersection of a row and a column. जब एक रो और कॉलम इंटरसेक्ट करता है बेटा, तब बीच में जो रेक्टेंगल शेप बनता है उसको हम सेल कहते हैं। ये सेल है बेटा, ये सेल है जो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये रेक्टेंगुलर शेप, ये सेल है। और जो भी इस सेल में हम वैल्यू देंगे उस वैल्यू को आप कैसे रिप्रेजेंट कराना चाहते हैं ये आप कर सकते हैं by using this number group. इस नंबर ग्रुप के ज़रिए आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं बेटा। चलो हम कुछ वैल्यू इसमें देंगे, जैसे मैं पहले थाउजेंड का वैल्यू देता हूँ, फिर टू थाउजेंड, फिर थ्री थाउजेंड, और ज़्यादा वैल्यू देंगे जैसे ये, और जैसे बारह हज़ार आठ सौ, और जैसे मैं दूंगा एक लाख पचास हज़ार, और इसी तरह चार लाख कुछ यहाँ पर वैल्यूज़ हम देंगे। और मैं एक ही फॉन्ट में इनको लाने की कोशिश करूँगा बेटा, आप नज़र रखो ये। और उसके बाद हम क्या काम करेंगे, सबसे पहले जो हमें नंबर ग्रुप में पढ़ना है that is this accounting number. ये देखो accounting number format. Accounting number format का असल काम क्या है पहले समझेंगे ये क्या करता है। अकाउंटिंग नंबर फॉर्मेट ये क्या काम करता है, it adds a currency symbol and a decimal point to the number value. असल में ये क्या काम करता है, ये करेंसी सिंबल को इंसर्ट करता है इस वैल्यू के साथ। चलो, चलो डेसिमल वैल्यू जो है वो हमें बाद में अलग से भी पढ़ना है। हम क्या करेंगे, ये जो कर, ये जो अकाउंटिंग नंबर फॉर्मेट है, it adds a currency symbol. ये करेंसी सिंबल को ऐड करता है किसको, किसको जो हम किसी सेल में वैल्यू देते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है बेटा आपकी कंट्री पर। मतलब सर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है हम इंडिया में रह रहे हैं तो हम अपनी करेंसी सिंबल इस्तेमाल करेंगे, यूएसए वाले अपने करेंगे, चाइना वाले अपने करेंगे। जो भी करेंसी सिंबल हर एक कंट्री का होता है वो अपना अपना सिंबल इस्तेमाल कर सकते हैं। चलो हम, हम देखते हैं बेटा, इन सब वैल्यूज़ को मैं सिलेक्ट करता हूँ और मैं जाता हूँ करेंसी सिंबल पर, यहाँ पर अकाउंटिंग नंबर फॉर्मेट, और यहाँ पर सबसे पहले है इंग्लिश इंडिया, और यहाँ बना के है छोटा सा एक रुपी साइन बेटा, एक रुपी साइन बना के है। मैं क्लिक करूँगा देखो ये करेंसी सिंबल मेरी कंट्री का यहाँ पर ऐड हो गया बेटा। अगर मैं किसी दूसरी कंट्री का ऐड करना चाहूँगा वो भी हो सकता है। मैं क्लिक करूँगा अकाउंटिंग नंबर फॉर्मेट पर और मैं डॉलर से इंग्लिश यूएसए, यूएसए में डॉलर होता है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो डॉलर आ गया। इसी तरह चाइना तो चाइना का आएगा। यानी कि जो भी आप कंट्री का करेंसी सिंबल इस्तेमाल करना चाहते हैं अपने वैल्यू के साथ जो आपने सेल में एंटर किया है वो आप बेटा ऐड कर सकते हैं। And second one is percent. अगर आप अपने वैल्यू के साथ परसेंट का जो सिंबल है इसको जोड़ना चाहते हैं तो आप परसेंट पर बेटा क्लिक कर सकते हैं, तो परसेंट वाली सिंबल लास्ट में आएगी। आप देख सकते हैं परसेंट वाली सिंबल लास्ट में इसके साथ बेटा ऐड हो गई। और अगर आप इन वैल्यूज़ की जो आपने वैल्यू दिया है आपको ये दूर से समझ नहीं आता है कि ये एक लाख है, दस हज़ार है, क्या है, तो हम इसको कामा, कामा से क्या होगा, कामा से ये काम होगा कि अलग अलग होगा कि लैक्स अलग, थाउजेंड्स अलग, हंड्रेड्स अलग, ये होगा। देखो बेटा ये तो इस तरह इस कामा से एक तो डेसिमल वैल्यू भी आ गया और दूसरा हमारा जो वैल्यू है वो अलग अलग भी हो। पहला one thousand, two thousand, three thousand, फिर सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फिर ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड और उसके बाद दस लाख पचास हज़ार ये हमारे सामने आ गया और उसके बाद चार लाख बावन हज़ार ये हमारे सामने वैल्यू आ गया इस कामा वैल्यू से बेटा। और अगर आप इस डेसिमल वैल्यू को बेटा इंक्रीज़ करना चाहेंगे, इसको बढ़ाना चाहेंगे तो इंक्रीज डेसिमल वैल्यू पर आपको क्लिक करना है तो आपका डेसिमल वैल्यू यहाँ पर बढ़ता जाएगा। अगर आप इस डेसिमल वैल्यू को बेटा कम करना चाहेंगे तो आप यहाँ पर डिक्रीज डेसिमल वैल्यू पर क्लिक करके इसको डिक्रीज कर सकते हैं। सबसे पहले हमने करेंसी नंबर फॉर्मेट यानी कि अकाउंटिंग नंबर फॉर्मेट सीखा बेटा। उससे क्या होता है कि हम एक करेंसी सिंबल अपने वैल्यू के साथ ऐड कर सकते हैं। दूसरा हमने सीखा कि परसेंट हम अपने वैल्यू के लास्ट में परसेंट का सिंबल जोड़ सकते हैं। एंड थर्ड वन कामा, एक तो इससे डेसिमल भी इंसर्ट होता है और दूसरा ये हमारे वैल्यू को अलग अलग यानी कि हंड्रेड्स, थाउजेंड्स, लैक्स में अलग अलग हमें करके देता है बाय इंसर्टिंग ए कामा। और उसके बाद लास्ट में इंक्रीज हमने डेसिमल वैल्यू को किया या डिक्रीज किया। इस तरह आपका जो ये नंबर ग्रुप है ये हमने यहाँ पर बेटा ख़त्म किया। देखो यहाँ पर ऊपर लिखा है कस्टम, कस्टम वैल्यू, जो भी आपको वैल्यू चाहिए, कौन सा वैल्यू चाहिए, मुझे जनरल वैल्यू चाहिए। जनरल वैल्यू ये है थाउजेंड जो मैंने लिखा था जनरल वैल्यू। और अगर मुझे करेंसी वैल्यू चाहिए तो करेंसी खुद ब खुद इसके साथ जुड़ गया बेटा, यहाँ पर भी आप कर सकते हैं। अगर मुझे चाहिए कौन सा, मुझे चाहिए परसेंटेज वैल्यू, तो वो भी आ गया। ये देखो बेटा आप।
कोई और साइंटिफिक वैल्यू चाहिए तो वो भी आ सकता है। यानी कि आप कस्टमाइज़ करके भी अपना या शॉर्ट डेट वो भी आ सकता है बेटा। यानी कि जो भी वैल्यू आपको चाहिए वो आप ला सकते हैं और जनरल वैल्यू मेरा ये था। और इसके साथ आपका ये FORMATTING WORKSHEETS IN MICROSOFT EXCEL ये वाला चैप्टर बेटा आपका ख़त्म हो गया। होप आपको ये दोनों जो वीडियोस मैंने डाले इस चैप्टर के बारे में सारा समझ आया होगा। और जहाँ पर भी किसी बच्चे को कुछ डिफ़िकल्ट लगता है वो कमेंट बॉक्स में बेटा लिख के रखेगा, उसके लिए इंशाल्लाह मैं भरपूर कोशिश करूँगा ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो बना सकूँ और उसको समझा सकूँ। और मेरी चैनल को बेटा आप सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अल्लाह आपको कामयाब करे। बाकी वस्सलाम।